नमस्कार, आपका स्वागत है Asia News India में। मैं पूनम आपके साथ। जयपुर में 3 नवंबर को होने वाला सिंगर दिलजीत दोसांझ का शो विवादों में आ गया है। शो के फर्जी टिकट सामने आने के बाद ED ने जयपुर समेत देश भर में 13 ठिकानों पर छापेमारी की। ED की छापेमारी रविवार को भी जारी रही। ED ने छापेमारी दिल्ली, चंडीगढ़, पंजाब, जयपुर, मुंबई और बेंगलुरु में की। छापेमारी में ED को फर्जी टिकटों से बड़े पैसे की हेराफेरी की जानकारी मिली है। साथ ही ED को बड़े अमाउंट का ऑनलाइन ट्रांजैक्शन होने के संबंध में सबूत मिले हैं। ED ने कुछ लोगों को डिटेन किया, साथ ही मोबाइल, लैपटॉप जब्त किए हैं। ED की जांच जारी है। गायक दिलजीत दोसांझ का म्यूजिक कॉन्सर्ट 3 नवंबर को जयपुर के जेईसीसी सीतापुरा में होना है। इसके साथ विदेशी बैंड कोल्ड प्ले का कॉन्सर्ट भी इंडिया में होगा। इनके टिकट जोमेटो लाइव और बुक माई शो पर बेचे गए। बुक माई शो की तरफ से इसकी जांच कराई गई। इसमें पता चला कि टिकट बाजार में अन्य प्लेटफॉर्म से बिक रही है जो फर्जी है। इस तरह से कुछ लोग निजी फायदे के लिए फर्जी टिकट बनाकर लोगों के साथ धोखाधड़ी, ठगी कर रहे हैं। दरअसल कुछ लोगों ने बुक माई शो से मिल रही टिकटों की हूबहू नकल बनाकर उसे सोशल मीडिया के माध्यम से बेचना शुरू कर दिया। लोगों ने टिकट मिलने की जानकारी पर खरीदना शुरू कर दिया। कुछ लोगों को शक हुआ तो बुक माई शो से मिले टिकटों और सोशल मीडिया से मिले टिकटों की जांच की। इस दौरान टिकटों के फेक होने का पता चला। इस पर उन्होंने बुक माई शो को जानकारी दी। जांच में पुष्टि होने पर चंडीगढ़, मुंबई, दिल्ली में एफआईआर दर्ज हुई। जांच में ED को बड़े पैसे के ऑनलाइन ट्रांजैक्शन की जानकारी मिली। दिलजीत के शो के टिकट तीन हजार रुपए से पंद्रह हजार रुपए तक के हैं, लेकिन बाजार में इसे बदमाशों ने पचास हजार रुपए से लेकर दो लाख रुपए तक बेचा है। इस पर ED ने अपनी ओर से छापेमारी की। ED ने इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के आईपी एड्रेस निकालकर कुल तेरह जगहों पर रेड की और कुछ लोगों को डिटेन किया। साथ ही मोबाइल, लैपटॉप जब्त किए हैं।
इसी के साथ बने रहें Asia News India के साथ। धन्यवाद।